सद्गुरू, ग्रंथों में लिखा है कि इस दुनिया में जो कुछ भी हो रहा है, साथ ही हमारे जीवन में जो कुछ भी होता है, वो पहले सित्य है किस ग्रंथ में ऐसा लिखा है? कम से कम मैंने यही सोचा कि कुछ चीजें करना हमारे भागय में लिखा है चाहे जो हो जाए अगर ये सच है तो हमारा किसी न किसी दिन मरना भी तह है तो दुनिया में हमारे जैसे लोगों का क्या काम है निश्चत रूप से मरना हमारी किस्मत में है लोग आकर मुझसे कहते हैं सद्गुरु ये आदमी मेरा दुश्मन है मैं उसे सेहन नहीं कर सकता मैं कहता हूँ बस इंतजार कीजिए वो मर जाए आपको कुछ नहीं करना है बस इंतजार कीजिए बस धीरज रखिए तो मरना तय है हाँ मगर मुझे नहीं लगता कि किसी भी ग्रंथ ने इस बात का जिक्र किया है कि आपका जीवन पहले से तय है या पहले से निर्धारित है ये विचार विदेश से आया है आपको समझना होगा कि इस संस्कृती की मूल भूत प्रकृती क्या है इसकी जड़े कहा है ये एक बिना भगवान की संस्कृती है आपको ये समझना होगा इस देश में कभी भगवान की कोई धार्ना नहीं रही है वो धार्ना विदेश से आई है मैं इसे ठीक से समझाता हूँ क्योंकि इससे बहुत से लोग नाराज हो जाते है एक ही इश्वर में विश्वास करने वाले मानते हैं कि कोई एक भगवान है जो उपर बैठकर आपके लिए चीज़ें करता है यानि कि कोई ऐसा शक्स है जो सारे फैसले करता है इस संस्कृती में ऐसा नहीं है यहां कोई भगवान नहीं है लेकिन बहुत सारे देवी देवता है यह देवी देवता कौन है अगर आप पीछे मुड़ कर देखें तो आपके पास जितने देवी देवता है उनके लिए जिस शब्द का इस्तिमाल किया जाता था आप देवी हैं वो है यंत्र उन्हें हमेशा यंत्र कहा गया यंत्र शब्द का अर्थ है मशीन या उपकरण या ओजार जब मैं हमारे योगिक मंदिरों को उपकरण कहता हूँ तो लोग आहत हो जाते हैं सद्गुरु ऐसा मत कहिए यह हमें अपने जीवन से भी प्यारा है मैंने कहा अगर आप इससे आहत होते हैं तो आप आश्रम आईए मैं आपको आश्रम में प्लंबिंग का काम दूँगा बिना किसी उपकरण के आप अपने नाखूनों और दातों से तीन दिन तक आश्रम में प्लंबिंग कीजिए तीन दिन के बाद मैं आपको तो एक chain ranch या spanner दूँगा, आप उसकी पूजा करेंगे या नहीं? आप उस 1000 की पूजा करेंगे या नहीं, अपने सारे दात खोने के बारे? तो 1000 की ताकत, हमने उपकरण या 1000 की ताकत को हमेशा से जाना है. हम इनसानों के रूप में इस धर्ती पर जो कुछ हैं, वो उन 1000 की वज़े से हैं, जो हमने बनाए हैं. अगर हमारे पास 1000 नहीं होते, तो एक कुटा भी हम पर हावी हो जाता, है ना? हाँ या ना? केवल 1000 के कारण ही इनसान वो बन पाया है, जो आज वो है. स्कुरूड्राइवर भी एक 1000 है, मगर कुछ सुक्ष्मों 1000 भी होते हैं. उर्जा के 1000, व्यक्ति परक 1000, जो जीवन के अलग-अलग आयामों को खोल सकते हैं. इसलिए हमने हर आयाम के लिए एक अलग यंत्र, एक अलग संभावना बनाई. क्योंकि हम साफ तौर पर जानते थे, कि इस यंत्र के बिना, हम कभी इस संभावना को नहीं चू सकते. हम उसके आगे जुकते हैं और उसी की पूजा करते हैं. क्योंकि प्रार्थनाशील बने बिना, ये आपके काम नहीं आएंगे. हम साफ तोर पर जानते हैं कि भगवान हमने ही बनाए है बस बाकी लोग इसे भूल गए है तो यहां हमने आप से कहा कि आपका जीवन आपका कर्म है इसका मतलब है कि आपका जीवन आपका ही बनाय हुआ है तो पहले से तय होने का सवाल ही कहा है ऐसी कोई चीजस संस्कृती में नहीं है धन्यवाद सद्गुरू पर एक डॉक्टर के लिए सोचना खतरनाख है कि सब पहले से तय है